असलाम लेकूम एवरिवन आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही हेल्डी रेसिपी शेर करोंगी तो हम बनाएंगे बीफ स्टेक जो कि बहुत ही असान सी रेसिपी है इसलिए वीडियो को स्टाट से एंड तक लाजमी दिखियेगा तो पहले बीफ को अच्छे से दो के ड्राइ कर लेंगे बीफ को अमने अच्छे से दो के ड्राइ कर दिया है अब इसकी उपर तोड़ा सा नमक और तोड़ा सी काली मिर्च पौडर डाल देंगे अब आप लोग चाहे तो इसको ऐसे भी fry कर सकते हैं, और चाहे तो इसकी उपर तोर से कर्थ लगा के भी fry कर सकते हैं हमने इसकी उपर कर्थ लगा दिये है ताके यह अंदर तक अच्छे से गल जाये अब एक पेंड लेंके इसमें आदा कप के बराबर ओयल डाल देंगे और बस इसमें गोश डालके दोनों साइडों से अच्छे से फ्राइ कर लेंगे तो गोश हमारा दोनों साइडों से अच्छे से गल चुका है या आप लोग देख सकते हैं अब इसमें तोड़े सीलेशन के जवे डालके इसको भी फ्राइ कर लेंगे और तोड़े से फ्रेश हर्ब्स डालके इसको भी फ्राइ कर लेंगे ये डालना आप्शनल है तो बीप स्टेक्स हमारे अच्छे से रेडी हो चुके हैं ये आप लोग देख सकते हैं यहां मैं आप आप लोगों को एक पीस कटके दिखाती हूँ कि अंदर तक ये कितने अच्छे से सॉप्ट हो चुके है तो ये थी हमारी आज की बहुत ही हैल्दी और बहुत ही जटपड़ सी रेसिपी कैसी लगी आप लोगों को कॉमेंट करके लाजमी बताईएगा और अगर रेसिपी अच